आज बनाते हैं daliya cutlet. आप इन्हें दलिया टिक्की भी बोल सकते हैं। इसे बनाने के लिए मैंने बहुत सारी सब्जियों का इस्तेमाल किया है, इसलिए ये बहुत ज़्यादा हेल्दी भी है और सबसे अच्छी बात, इसमें बहुत कम तेल का इस्तेमाल किया गया है। और आप वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करें। वीडियो के एंड में मैंने बताया है कि इन टिक्कियों को आप सर्व कैसे करें। आप इस तरह से सर्व करेंगे तो बच्चों को ये डेफिनेटली बहुत ज़्यादा पसंद आने वाले हैं। और अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब। चलिए बिना टाइम वेस्ट किए शुरू करते हैं बनाना। इसके लिए मैंने एक कटोरी दलिया लिया है। दलिया को एक घंटे के लिए मैंने पानी में भिगो कर रख दिया था। इसके बाद इसका पानी पूरी तरह से निकाल देना है हमें। अब इसमें पसंद की अपने हिसाब से आप बारीक कटी हुई सब्जियां ऐड कीजिए। मैंने इसमें मैंने प्याज, शिमला मिर्च, टमाटर इनको कट कर लिया था, गाजर को और लौकी को घिस लिया था, पालक को भी बारीक बारीक कट कर लिया है। इसके बाद नमक स्वाद अनुसार थोड़ा सा मैंने चाट मसाला डाला है। इसके बाद मैंने एक मीडियम साइज़ का उबला हुआ आलू लिया है, मैश किया हुआ। ऊपर से चिली फ्लेक्स और ऑरेगेनो डालेंगे। ऊपर से बारीक कटा हुआ हरा धनिया डालकर इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें दो चम्मच भर के हम कॉर्नफ्लोर या आप इसमें अरारोट का भी यूज़ कर सकते हैं, पर बहुत ज़्यादा नहीं, बस बाइंडिंग के लिए थोड़ा सा ही डालना है। अब इसके बाद मैं यहाँ पर पास्ता मसाला जो चीज़ वाला आता है वो ले रही हूँ। आप इसकी जगह चाहें तो मैगी मसाला मिला सकते हैं। और बस इन सभी चीज़ों को अच्छे से हाथों से मिक्स करके इस तरह से फ्लैट करते हुए इसकी छोटी-छोटी टिक्कियाँ बना लेंगे। ये खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं और बहुत हेल्दी भी हैं। आप इस तरह से टिक्की बनाकर बच्चों को खिलाएंगे, उन्हें पता भी नहीं चलेगा कि वो इतनी सारी सब्जियां खा रहे हैं। और बस अब चलते हैं, इनको फ्राई कर लेते हैं। इसके लिए मैंने एक चम्मच घी डाला है। आप चाहें तो तेल या बटर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसमें थोड़े से मैंने एक चम्मच मैंने यहाँ पर सेसमे सीड यानी कि सफ़ेद वाले तिल लिए हैं। सभी टिक्कियों को इस तरह से रख देंगे। इसमें आप करी पत्ता भी डाल सकते हैं, मैं पहले भूल गई थी तो मैंने इन्हें बाद में डाला है। और ऊपर से थोड़े से सर सफ़ेद वाले तिल और डाल देंगे। ऊपर से मैंने स्लाइस में कटा हुआ तिरछा तिरछा कटा हुआ हरा मिर्च लिया है, ऊपर से लगा दें। आप चाहें तो लगाएं, ये बिल्कुल ऑप्शनल है। बस इस तरह से आप इन्हें लगा दीजिए और ढककर इसे कम से कम आपको पाँच मिनट तक मीडियम आंच पर सेकना है। बिल्कुल बीच बीच में आप इसे देखते रहें। और बस इस तरह से देखिए कितना अच्छा सुनहरा सेक गए हैं ये हमारे एक साइड से।
और खाने में आप यकीन नहीं मानेंगे, ये खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती हैं। इनमें सब्जियाँ हैं प्लस दलिया है, सभी चीज़ हेल्दी हैं और हमने बहुत ज़्यादा तेल या घी का भी इस्तेमाल नहीं किया है। और आप बिल्कुल भी चिंता ना करें कि ये अंदर से कच्ची रहेगी या पकेगी नहीं, क्योंकि हमने इसे ढककर मीडियम आंच पर पकाया है। ये बहुत अच्छे से पक जाती हैं। देखिए इसे दूसरी साइड से भी सेक लेंगे। देखिए कितना अच्छा कलर आ गया है। अब बस इसको हमें निकालना है और सर्व करना है। आप चाहें तो इन टिक्कियों को ऐसे ही एंजॉय कर सकते हैं। ये सिकने के बाद बहुत क्रिस्प हो गई हैं। आप इनको ब्रेड्स के बीच में लगाकर सैंडविच की तरह खा सकते हैं या फिर जिस तरह से मैं बता रही हूँ आप ऐसे खाएं, बच्चों को बहुत पसंद आने वाली हैं। मैंने दो ब्रेड्स लिए हैं, एक में मैंने टोमेटो सॉस और एक में मैंने ग्रीन चिली सॉस लगाया है। अब दोनों में एक एक टिक्की रख कर ऊपर से हम जो चीज़ होती है चीज़ डाल देंगे थोड़ी सी। और जिस पैन में मैंने इन टिक्कियों को सेका था वो अभी गर्म है, उसी में हम रख कर इसे दो से तीन मिनट के लिए ढककर और पका देंगे तो चीज़ मेल्ट हो जाएगी। और बस ऊपर से आप इसको सॉस लगा दीजिए, सॉस से डेकोरेट कर दीजिए और देखिए देखने में कितने सुंदर लग रहे हैं। बच्चे मना नहीं कर पाएंगे इसको खाने के लिए और उन्हें पता भी नहीं चलेगा कि वो इतनी सारी सब्जियां खा रहे हैं आज। तो आप बनाइए, एंजॉय कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.